इंटरनेट को आधुनिक मानव इतिहास का सबसे बड़ा आविष्कार कहना अप्रासंगिक नहीं होगा। इंटरनेट ने पूरी दुनिया को मुट्ठी में कर लेने की ताकत दी है। ऐसा लगता है मानो पूरी दुनिया कंप्यूटर, लैपटॉप और फोन में समा गई है। आप अपने फोन पर एक क्लिक कर दुनिया के किसी भी कोने में बैठे व्यक्ति से संपर्क कर सकते हैं। किसी भी देश में होने वाली किसी भी घटना के बारे पढ़ सकते हैं या देख सकते हैं, लेकिन आपने कभी सोचा है कि बिना तार के आपके स्मार्टफोन तक इंटरनेट पहुंचता कैसे है? दरअसल समुद्र और महासागर में कई किलोमीटर लंबी केबल बिछाई गई है। इन्हीं केबल के रास्ते इंटरनेट हम तक पहुंचता है। पानी के अंदर केबल बिछाने की गूगल की परियोजना से जुड़े जेने स्टोवेल बताते हैं, कई लोगों को लगता है कि इंटरनेट बादलों के रास्ते हम तक पहुंचता है, लेकिन ये गलत है। इंटरनेट छोटे छोटे कोड का समूह है जो समुद्र में बिछी केबल के जरिए हम तक पहुंचता है। बाल से भी पतली तार की मदद से इंटरनेट को दुनिया के एक छोर से दूसरे छोर तक पहुंचने में बमुश्किल उतना ही समय लगता है जितना आपको एक शब्द पढ़ने में। दुनिया भर को इंटरनेट से जोड़ने के लिए महासागरों में करीब बारह लाख सात हजार किलोमीटर लंबी केबल बिछाई गई है। आपके फोन तक कैसे पहुंचता है इंटरनेट? सबसे पहले फैक्ट्रियों से केबल तारों को इकट्ठा किया जाता है। केबल को कहां बिछाया जाना है, इसका ध्यान रखते हुए उसे प्लास्टिक या स्टील के खोल से ढका जाता है। समुद्र में केबल बिछाने का काम पूरा होने पर डाटा प्रकाश की गति से उन तारों से गुजरकर जमीन पर स्थित नेटवर्क या सैटेलाइट से संपर्क बनाता है। इन्हीं नेटवर्क या सैटेलाइट की मदद से हम इंटरनेट का इस्तेमाल कर पाते हैं। 25 वर्ष होती है इंटरनेट केबल की उम्र। इंटरनेट की केबल को प्राकृतिक आपदा से बचाने की पूरी व्यवस्था की जाती है। बावजूद इसके पानी के तेज बहाव, भूकंप आदि से उनके क्षतिग्रस्त होने की आशंका रहती है। एक केबल करीब 25 साल तक काम कर सकती है। सबसे पहले इंटरनेट केबल से जुड़े थे अमेरिका व ब्रिटेन। अठारह में पहली बार अटलांटिक महासागर में बिछाई गई केबल के जरिए अमेरिका व ब्रिटेन को इंटरनेट से जोड़ा गया था। उस वक्त डाटा को ट्रांसमिट होने में करीब 16 घंटे का समय लग जाता था। उसके बाद के दशकों में तेजी से सैटेलाइट और वायरलेस तकनीकों का विकास हुआ। इनके इस्तेमाल से अब एक सेकंड से भी कम में किसी भी डिवाइस पर डाटा ट्रांसमिट हो जाता है। इंटरनेट कनेक्शन के लिए हम अपने चारों ओर जितने भी केबल और बॉक्स देखते हैं, उनका नेटवर्क पूरी दुनिया को जोड़ने का एक छोटा सा हिस्सा है। Internet connection speed data transfer का असली जाल समुद्र तल से हजारों मीटर नीचे रखा गया है। ये पूरा नेटवर्क पूरी दुनिया को एक दूसरे से जोड़ता है। केबल नेट की इस तस्वीर से आप समझ सकते हैं कि दुनिया के समुद्र के नीचे केबल बिछाकर वर्चुअल कनेक्शन कैसे स्थापित किया जा सकता है। केबलों का ये नेटवर्क कितना बड़ा है, कौन बिछाता है? इन केबलों का एक बड़ा नेटवर्क समुद्र के नीचे बिछा हुआ है। दुनिया का दो प्रतिशत संचार और डेटा ट्रांसफर समुद्र के नीचे बिछाई गई संचार केबलों के माध्यम से किया जाता है। इन केबलों को पनडुब्बी संचार केबल कहा जाता है। वर्तमान में समुद्र के नीचे लगभग छह पनडुब्बी केबल हैं, जिनकी कुल लंबाई लगभग एक दशमलव पाँच मिलियन किलोमीटर है।
गूगल, माइक्रोसॉफ्ट और फेसबुक जैसी बड़ी इंटरनेट कंपनियाँ इसे पक्का करने का काम कर रही हैं। सभी टेलीकॉम प्रदाता भी इसकी फंडिंग का हिस्सा हैं। ये केबल कैसे बिछाई जाती है? ये केबल हजारों किलोमीटर लंबी होती है और एवरेस्ट जितनी गहराई तक बिछाई जाती है। यह एक विशेष केबल परतों द्वारा समुद्र की सतह पर बिछाई जाती है। आमतौर पर एक दिन में एक लाख दो सौ किलोमीटर केबल बिछाई जाती है। इनकी चौड़ाई करीब 15 किलोमीटर है। सैटेलाइट सिस्टम की तुलना में डेटा ट्रांसफर के लिए सबमरीन ऑप्टिकल फाइबर केबल काफ़ी सस्ते होते हैं। इसका नेटवर्क भी काफ़ी तेज है। तो क्या सिर्फ केबल काटने से दुनिया से नाता टूट जाएगा? ऐसा नहीं है कि सिर्फ केबल काटने से संपर्क कट जाएगा, क्योंकि कंपनी के पास एक केबल के बदले दूसरी केबल का बैकअप भी होता है। हालाँकि ये संचार और इंटरनेट की गति को प्रभावित करता है। 2014 में तमिलनाडु में एक तूफान ने समुद्र के नीचे बिछाई गई एक इंटरनेट केबल को क्षतिग्रस्त कर दिया, जिसने कुछ मामलों में देश में एयरटेल नेटवर्क को धीमा कर दिया। कंपनी ने इस संबंध में ग्राहकों को नोटिस भेजा है। 2014 में कुछ तैराकों ने यूरोप और अमेरिका से मिस्र तक छह केबल काट दिए। इसने पूरे मिस्र में इंटरनेट की गति को 50 प्रतिशत तक धीमा कर दिया। केबल कहाँ काटी गई यह पता लगाने के लिए एक रोबोट भेजा जाता है। एक केबल का जीवनकाल लगभग 25 वर्ष होता है। कुछ देर के झटके के बाद केबल को ठीक कर दिया जाता है।